अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसिस बोलने की जरूरत पड़ती है जैसे मैं गाड़ी चला लेता हूँ, अब वो रोटियां बना लेती है, मैं थोड़ा बहुत गा लेती हूँ, आजकल तो बच्चे भी फोन चला लेते हैं ऐसे हिंदी के सेंटेंसिस जिन में हम किसी काम को कर लेने या कर पाने के बारे में बात करते हैं, इनको इंगलिश में बोलने के लिए हम एबल टू का यूज करते हैं Able to का मतलब होता है कर लेना या फिर कर पाना यहाँ पर हम able to का use इसलिए करते हैं क्योंकि ऐसे sentences में हम किसी की ability यानि की शमता के बारे में बात करते हैं कि वो किसी particular काम को करने में able है या नहीं अगर negative sentence बना रहे हैं तो unable to या फिर not able to का use करते हैं जिसका मतलब होता है नहीं कर पाना इसको लेकर sentences बनाने का rule देखते हैं इसके rule में सबसे पहले subject आता है subject के बाद subject और tense के according helping verb आती है इसके बाद able to या फिर unable to इन दोनों में से कोई एक आता है इसके बाद verb की first form आती है और last में object आता है चलिए आप कुछ examples देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरा से समझ में आ जाए मैं गाड़ी चला लेता हूँ या फिर मैं गाड़ी चला पाता हूँ I am able to drive a car मैं गाड़ी नहीं चला पाता हूँ I am unable to drive a car या फिर I am not able to drive a car अब वो रोटियां बना लेती है Now she is able to make chapatis मैं थोड़ा बहुत गा लेती हूँ आजकल तो बच्चे भी फोन चला लेते हैं Nowadays, children are also able to operate mobiles दादी अब चल फिर नहीं पाती है Grandmother is not able to walk around now Grandmother is not able to walk around now वो ज्यादा English नहीं बोल पाता है He is unable to speak much English या फिर He is not able to speak much English वो ज्यादा सर्दी नहीं जेल पाती थी She was unable to handle the extreme cold या फिर She was not able to handle the extreme cold क्या तुम English बोल लेते हो? Are you able to speak English? Are you able to speak English? क्या वो खाना नहीं बना पाती थी? Was she unable to cook food? या फिर Was she not able to cook food? अब एक sentence आपके लिए मैं बाइक चला लेता हूं और मैं बाइक नहीं चला पाता हूं इन दोनों ही sentences को हम able to और unable to को यूज करके कैसे translate करेंगे इंग्लिश में? या आप मुझे comments में बताएए आज की वीडियो में इतना ही अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज इसे लाइप कीजिए मेरे चैनल को subscribe कीजिए अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ अब तक के लिए टेक कैर बाबाई